नमस्कार दोस्तों, csc vle work support YouTube channel में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपने navodaya vidyalaya के तहत ऑनलाइन अप्लाई कर दिया है या ऑनलाइन अप्लाई करना चाह रहे हैं तो आपके मन में कई सारे सवाल होंगे। सभी सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देने वाले हैं। क्या-क्या आप सभी को दिक्कत है, सभी का सलूशन बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको एक समस्या आ रही होगी, इसकी ऑनलाइन करने की डेट कब तक है, ये भी हम आज इस वीडियो में बताने वाले हैं। दूसरी चीज़, आपको यहाँ पर यदि आपने ऑनलाइन अप्लाई कर दिया है और फॉर्म भरने में आपने कोई गलती कर दी है, कोई मिस्टेक से आपसे गलती से फिल हो गया है, तो आप उसमें करेक्शन कर पाओगे या नहीं कर पाओगे, ये भी आपको हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तीसरी समस्या आप लोगों की यह होगी कि आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो उसमें जो गलती है उसे कब तक सही कर पाओगे और क्या-क्या उसमें सही कर सकते हो। चौथी समस्या ये आ रही होगी, आपने ऑनलाइन अप्लाई कर दिया है, इसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर भी मिल गया था और यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रिंट नहीं किया था, तो आप अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म कैसे प्रिंट करेंगे, सारी डिटेल हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। इससे पहले यदि आप अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहले हम बात करेंगे navodaya vidyalaya की लास्ट डेट। लास्ट डेट 25/8/2023 तक बढ़ाई गई है, ये आपको यहाँ पर दूसरी बार बढ़ाई गई है। इसके बाद यहाँ पर ऑनलाइन करने की आवेदन डेट अब नहीं बढ़ाई जाएगी, अब एक लास्ट बार ही बढ़ाई गई है और लास्ट टाइम बढ़ाई गई है। इसके बाद इसमें आप की डेट नहीं बढ़ाई जाएगी, navodaya vidyalaya की तरफ से साफ-साफ कह दिया गया है। तीसरी चीज़ यहाँ पर हम बात करेंगे, यदि आपने अप्लाई कर दिया है और अप्लाई करने में कोई गलती किया था तो उसमें आप करेक्शन कर पाओगे या नहीं। इसके लिए navodaya vidyalaya ने बता दिया है कि आप अपने फॉर्म में करेक्शन कर सकते हो और ये आपको कब तक करना है ये भी हम आगे इस वीडियो में बताएंगे, कब तक अपने फॉर्म में करेक्शन कर पाओगे और क्या-क्या करेक्शन कर पाओगे, इसके लिए आपको यहाँ पर बता दिया गया है। सबसे पहले नंबर एक पर आप अपना जेंडर करेक्शन कर सकते हो, अपने जेंडर में करेक्शन कर पाओगे। दूसरी चीज़ यहाँ पर आप कैटेगरी अपनी चेंज कर पाओगे यदि आपने कैटेगरी गलती से फिल कर दिया है। तीसरी चीज़ यहाँ पर आप you school की लोकेशन रूरल एरिया या अर्बन एरिया फिल कर दिया तो आप इसे चेंज कर पाओगे। तीसरी चौथी चीज़ यहाँ पर आपको डिसेबिलिटी, अपने डिसेबिलिटी गलती से सेलेक्ट कर दिया है वो भी आप यहाँ से चेंज कर पाओगे। चौ-, पांचवी चीज़ यहाँ पर आप जो है परीक्षा का माध्यम हिंदी, इंग्लिश, उर्दू, जिस भी भाषा में पेपर देना चाहते हैं तो वो गलती से दूसरी चीज़ सेलेक्ट हो गई तो आप उसे चेंज कर पाओगे। ये पांच चीज़ें आप करेक्शन कर पाओगे। इसके अलावा आप अपने फॉर्म में कोई करेक्शन नहीं कर पाओगे। आपको केवल यही पांच चीज़ें सुधारने के लिए मिलेंगी, बाकी आप फॉर्म में जो भी गलत हो गया उसको छोड़ कर आप केवल यही चीज़ें सही कर पाओगे, बाकी चीज़ें आप यहाँ पर करेक्शन नहीं करने को आपको मिलेंगी। और अब बात करते हैं आपका यदि आपने ऑनलाइन अप्लाई कर दिया है, ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल गया था और रजिस्ट्रेशन नंबर आपके पास फॉर्म प्रिंट नहीं हो पाया था। अब फॉर्म कैसे प्रिंट करना है, कैसे रजिस्ट्रेशन नंबर निकालना रहेगा, इसके लिए आपको यहाँ पर Navodaya vidyalaya की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक कैंडिडेट कॉर्नर के नीचे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी लास्ट डेट 25/8/2023 तक। रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने के लिए आपको click here to find registration number का एक ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा। सिंपली अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने के लिए आपको इस पर क्लिक करना रहेगा। यहाँ से आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं यदि आपने रजिस्ट्रेशन नंबर नोट नहीं किया था, अपना फॉर्म प्रिंट आउट नहीं किया था। इसके लिए यहाँ पर आपको सबसे पहले कैंडिडेट का नाम फिलअप करना रहेगा। देन यहाँ पर आपको कैंडिडेट के फादर्स नेम वो आपको फिल करना रहेगा। जो भी आपने फॉर्म में डिटेल फिल की है सही सही आपको स्पेलिंग के साथ फिल करना है, तभी आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल पाओगे। इसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ कैलेंडर से चॉइस करनी रहेगी और यहाँ पर आपको जो कैप्चा कोड दिखा है कैप्चा कोड सेम डालकर यहाँ पर सर्च रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन नंबर इस प्रकार से निकाल सकते हो। रजिस्ट्रेशन नंबर निकालने के बाद आपको अपना फॉर्म कैसे प्रिंट करना है, इसके लिए आपको होम पे क्लिक कर देना। होम पे क्लिक करोगे तो आपको फिर से Navodaya vidyalaya की ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पे आ जाओगे। यहाँ पर आने के बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने मिल जाएगा, click here to print registration form. Simply आपको अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म प्रिंट करने के लिए इस पर क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे जो आपने रजिस्ट्रेशन नंबर निकाला है वो आपको इसमें डालना रहेगा। इसके बाद यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ फिलअप करनी रहेगी जो आपने रजिस्ट्रेशन में फिल किया था। इसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड डालकर, यहाँ पर कैप्चा कोड सेम डालकर यहाँ पर साइनिंग का एक ऑप्शन है, साइनिंग पे क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। इस प्रकार से आपको सारी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।